हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel grow up traders पर। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम एनालाइज करने वाले हैं Nifty फिफ्टी और बैंक Nifty को कि कल एक्सपायरी के दिन मार्केट किस तरह से परफॉर्म कर सकता है और क्या लेवल हमें दिखा सकता है अप साइड के लिए या फिर डाउन साइड के लिए। सो फ्रेंड्स, इस video में बने रहिए और जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और जो मेरा टेलीग्राम चैनल है, अगर आप उसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पर लाइव मार्केट में जो भी लेवल्स निकल कर आते हैं Nifty फिफ्टी या फिर बैंक Nifty के, वो मैं टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर देती हूँ। तो learning पर्पज से सारी चीज़ें होती हैं, तो अगर आप भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम यहाँ पर बैंक Nifty की। सो फ्रेंड्स, bank Nifty का एनालिसिस करने से पहले कल मुझसे सवाल पूछा हुआ है किसी ने कि मैम ऑप्शन चैन हम कहाँ पर देखें। तो सबसे पहले मैं उस चीज़ का यहाँ पर जवाब दे दूँ कि देखिए फ्रेंड, आप ऑप्शन चैन अपने चार्ट पर ही ओपन कर सकते हैं। अगर आप बैंक Nifty का चार्ट देख रहे हैं तो bank Nifty का चार्ट, bank Nifty पर ही आप ऑप्शन चैन ओपन कर सकते हैं। अगर Nifty का चार्ट ओपन है तो Nifty के चार्ट पर ही। तो कैसे ओपन करना है, तो देखिए उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपना अकाउंट ओपन करना पड़ेगा Dhan app पर। तो अगर आपने अभी तक अपना अकाउंट ओपन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप ओपन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री में ओपन होता है। तो यहाँ पर हम कैसे यूज़ कर सकते हैं ऑप्शन चैन का, तो देखिए अभी आपके सामने ये bank Nifty का चार्ट ओपन है। तो आप क्या कर सकते हैं, राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा ऑप्शन चैन, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर ये ऑप्शन चैन डाटा पूरा का पूरा ओपन हो जाएगा। चार्ट पर ही आप चार्ट का मूवमेंट भी देख सकते हैं, प्लस यहाँ पर जो इसका स्ट्राइक प्राइस है, स्ट्राइक प्राइस पर क्या एलटीपी चल रहा है, यानी उस स्ट्राइक जो स्ट्राइक प्राइस है आपने चूज़ किया उसका प्रीमियम क्या चल रहा है, यहाँ पर उसका आप प्राइस देख सकते हैं। ये पुट साइड का डाटा है और ये कॉल साइड का डाटा है। कॉल साइड, पुट साइड, ये सर सारी चीज़ें क्या होती है, ऑप्शन चैन अगर आपको देखना नहीं आता है तो प्लेलिस्ट में वीडियो है ऑप्शन चैन की, आप उसे देख सकते हैं। तो यहाँ से आप एक्सपायरी वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। अभी जैसे यहाँ पर कल डेट क्या है 19 है, तो उसकी एक्सपायरी का दिखा रहा है। अगर आपको चेंज करना है, आगे के एक्सपायरी का डाटा देखना है तो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो बिल्कुल सिंपल है, आप चार्ट पर ही ऑप्शन चैन को देख सकते हैं, चाहे वो bank Nifty का चार्ट हो चाहे वो Nifty का चार्ट हो, किसी भी जिस पर भी आपको ट्रेड करना है आप डायरेक्टली चार्ट पर ओपन कर सकते हैं। तो इसको हम यहाँ पर कट कर देते हैं। सो फ्रेंड, I hope आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पर bank Nifty को। तो देखिए bank Nifty यहाँ ओपन हुआ, ये जो फर्स्ट कैंडल है, ये जो फर्स्ट कैंडल है पंद्रह मिनट की, इसको इस कैंडल को देखिए, इस कैंडल में क्या है, डाउन साइड से रिजेक्शन है, ऊपर से सेलिंग प्रेशर आया लेकिन डाउन साइड से रिजेक्शन फेस किया और यहाँ से मूवमेंट अप साइड मिला। रिजेक्शन कहाँ पर फेस किया, जो कल मैंने आपको लेवल बताया था उस लेवल के आसपास से forty two thousand five hundred fifty के आसपास से क्या है रिजेक्शन फेस किया, डाउन आया। तो ये एक रेंज के अंदर मूव करता रहा। डाउन साइड से जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट निकल कर आया है वो है हमारे लिए यहाँ पर forty two thousand three hundred, three hundred यहाँ पर थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव का लेवल, थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव के आसपास का लेवल है, क्योंकि यहाँ से सपोर्ट बनाया, अब क्या रिजेक्शन फेस क्या डाउन आया, तो एक रेंज के अंदर यहाँ पर मूव कर रहा है। सबसे अच्छा कल यहाँ पर क्या होगा कि अगर मार्केट इसी रेंज के अंदर ओपन हो जाए और फर्स्ट हाफ इसी के अंदर मूव करता रहे और जिस तरफ को ये ब्रेकआउट करे, अप साइड हो या फिर डाउन साइड, बहुत अच्छा टारगेट हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि कल एक्सपायरी भी है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो फिलहाल यहाँ पर हम लेवल्स देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, अगर यहाँ से मूवमेंट देता है up side, up side forty two thousand five hundred fifty five के ऊपर क्लोजिंग मिलती है तो हम यहाँ पर अपसाइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। जो टारगेट होगा तो देखिए फर्स्ट टारगेट यहाँ पर है, वो है यहाँ पर 42,630 का लेवल, 42,630 के आसपास का लेवल, क्योंकि यहाँ से रिजेक्शन को फेस किया हुआ है, तो ये हमारे यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा। प्लस प्राइस एक्शन देखना हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि क्या प्राइस एक्शन बन रहा है। तो ये हमारे यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा। अगर ये ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर ये जो हाई बना हुआ है इस लेवल तक टारगेट हम देख सकते हैं 42,713 का लेवल, इस लेवल तक टारगेट हमें दिखा सकता है Bank Nifty, क्योंकि ये एक रेंज के अंदर है। जब भी मार्केट साइडवेज हो उसके बाद जब ब्रेकआउट करता है जिस तरफ को, तो एक बहुत अच्छा टारगेट हमें देखने को मिलता है। क्योंकि यहाँ से देखिए, यहाँ से ट्रेंडी रहा है मार्केट, यहाँ पर देखिए अब गया, यहाँ पर डाउन है, यहाँ पर अप। अब उसके बाद यहाँ पर इसने क्या बना लिया, एक रेंज बना लिया ना, तो इसकी हाई ब्रेक हो पा रहा ना यहाँ पर ये लो ब्रेक हो रहा है, तो ये क्या है, एक रेंज है। अब यहाँ से मार्केट ट्रेंडी था, डाउन था, यहाँ पर अप गया, अब यहाँ पर क्या किया इसने, एक रेंज बना ली। अब ये जिस तरफ को ब्रेकआउट करेगा, अप जाए या फिर डाउन जाए, एक बहुत अच्छा टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। तो अप साइड हमारे पास यहाँ पर ये लेवल्स होंगे और डाउन आता है तो देखिए फ्रेंड 42,350 के नीचे, सॉरी 42,345 के नीचे क्लोजिंग मिलती है और प्लस यहाँ पर 50 EMA भी है, तो इस लेवल के नीचे अगर मार्केट निकलता है तो डाउन साइड का हम ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो जो टारगेट देखने को मिल सकता है तो यहाँ पर जो फर्स्ट टारगेट होगा, चलिए यहाँ पर हम टारगेट देख लेते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर जो टारगेट निकल कर आए हैं तो फर्स्ट टारगेट हम यहाँ पर देखेंगे 42,270 के आसपास का लेवल, ये हमारे यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये देखिए यहाँ से रिजेक्शन फेस किया, यहाँ से फॉल आया, यहाँ से देखिए यहाँ से डायरेक्ट हमें फॉल भी देखने को मिला है और यहाँ पर डाउन आने, यहाँ से अप गया था, डाउन आया था, यहाँ पर सपोर्ट लिया था फिर से। तो ये हमारे लिए क्या होगा, स्ट्रॉन्ग लेवल डाउन साइड 42,270 का लेवल, ये हमारे यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा डाउन साइड में। अगर ये ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट जो हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है वो होगा यहाँ पर 42,175 का लेवल, ये हमें डाउन साइड नेक्स्ट टारगेट देखने को मिल सकता है। तो अप साइड हमारे पास यहाँ पर ये टारगेट है, डाउन साइड यहाँ पर ये लेवल है। अगर अप साइड 42,715 के लेवल को ब्रेक करता है तो नेक्स्ट जो टारगेट देखने को मिल सकता है तो वो होगा हमारा यहाँ पर, फिर हम यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर ये लेवल है, थोड़ा सा लेवल को एडजस्ट करूँ यहाँ तो ये निकल कर आ रहा है यहाँ पर 42,825 के आसपास का लेवल, क्योंकि यहाँ से देखिए यहाँ से फॉल आया हुआ है, यहाँ पर अब गया, डाउन आया, रिजेक्शन फेस किया, यहाँ से एक फॉल, तो ये हमारे लिए क्या हो गया, next level, next target 42,825 का लेवल। लेकिन एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान रखिए कि 42,700 के आसपास से कई बार रिजेक्शन को फेस किया हुआ है और बड़े-बड़े फॉल आए हुए हैं। तो अगर 42,700 के, 700 के लेवल को जब तक ये सपोर्ट नहीं बनाएगा तब तक हम अपसाइड 42,700 के ऊपर नहीं जाएंगे। ध्यान रखिएगा, रिजेक्शन फेस कर सकता है और फिर से डाउन साइड का मूवमेंट दे सकता है, क्योंकि यहाँ से बड़ा फॉल आया हुआ है, इसलिए ये हमारे लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है और काफ़ी दिन से मार्केट इसी रेजिस्टेंस के आसपास ही मूव कर रहा है, यानी कि एक रेंज बनी हुई है। ठीक है, तो इसे ध्यान रखिएगा इस लेवल को।
डाउन साइड हमें लेवल टू लेवल वर्क करना है तो डाउन साइड आता है तो ये हमारे टारगेट होंगे। अगर ये भी ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट फिर हम यहाँ पर जो देखेंगे वो होगा यहाँ पर 42,070 का लेवल, 42,070 के आसपास का लेवल, इस लेवल तक भी टारगेट हमें देखने को मिल सकता है अगर ये प्राइस एक्शन बनाते हुए डाउन आता है, अगर प्राइस एक्शन बनाते हुए अप जाता है। अब देखिए फ्रेंड, मार्केट अगर गैप अप या गैप डाउन ओपन हो, अगर गैप अप या फिर गैप डाउन ओपन होता है तो आपको वेट करना है प्राइस एक्शन का, कैंडल्स का और लेवल्स का, उसके बाद ही आपको ट्रेड को प्लान करना है। अगर आप बिगनर है, लर्निंग फेज पर हैं, तो जैसे कि मैं आपको बार बार कहती हूँ, तुरंत ट्रेड को मत क्या करिए। जब भी मार्केट तुरंत ओपन हो तुरंत मत ट्रेड करिए, थोड़ा सा वेट करिए, वेट करिए, देखिए कि वो कहाँ पर ओपन हो रहा है, क्या रेंज बना रहा है, क्या लेवल बना रहा है और क्या, क्या कैंडल बना रहा है, उसके बाद ट्रेड को आप प्लान करिए। तो फिलहाल यहाँ पर ये था मेरा एनालिसिस bank Nifty के लिए। तो अगर आपको bank Nifty का एनालिसिस अच्छा लगा हो फ्रेंड तो वीडियो को लाइक ज़रूर करो। उसके बाद हम चलते हैं, देख लेते हैं Bank Nifty के कंपोनेंट्स को कि Bank Nifty कंपोनेंट्स कल किस तरह से मूवमेंट दे सकते हैं। सो फ्रेंड, यहाँ पर हम बात करें एच डी एफ सी बैंक की, तो देखिए H D F C bank यहाँ ओपन हुआ और काफ़ी अच्छा मूवमेंट यहाँ पर अपसाइड देखने को मिला। उसके बाद ये एक रेंज के अंदर यहाँ पर मूव करता रहा और जिसकी वजह से जिसकी वजह से हमारा Bank Nifty भी जो है वो साइडवेज हो गया, क्योंकि इसमें मूवमेंट नहीं आ पा रहा था। कभी यहाँ पर यानी कि एक रेंज थी, मूवमेंट अप डाउन, बस छोटे छोटे से मूवमेंट थे, इसीलिए यहाँ वहाँ पर जो हमारा Bank Nifty है वो भी कुछ खास मूव नहीं कर पा रहा था, क्योंकि मेन हमारा H D F C bank है। अब कल आपको क्या करना है, इसको नज़र बना के रखनी है। अगर ब्रिजेस तरफ को ये ब्रेकआउट करेगा, बहुत अच्छा टारगेट हमें Bank Nifty में भी देखने को मिलेगा और प्लस यहाँ पर H D F C bank में भी। तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड, रेंज जो हमारे लिए है वो है यहाँ पर 1632 का लेवल। अगर डाउन आता है, इसके नीचे क्लोजिंग मिलती है, क्लोजिंग मिलती है तब हम यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। यहाँ से ध्यान रखिएगा 50 EMA को भी डाउन आता है तो 50 EMA तक टारगेट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकता है H D F C bank में। प्लस हमारे पास अगर यहाँ पर 50 EMA भी ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट जो टारगेट होगा, तो यहाँ पर ये हमारे पास लेवल है 1621 का लेवल, क्योंकि यहाँ से रिजेक्शन फेस किया था तो ये हमारे लिए सपोर्ट बन चुका है। तो डाउन आता है इस लेवल तक टारगेट हमें देखने को मिल सकता है एच डी एफ सी बैंक में, तो इसे ध्यान रखिएगा और 50 EMA को भी ध्यान रखिएगा। अगर ये ब्रेकआउट करता है अप साइड तो यहाँ पर 1645 का एक लेवल है। अगर मूवमेंट देता है अप साइड तो एक ये लेवल है, अगर ये ब्रेक हो जाता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 1654 का लेवल भी हमें देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ से अप जाता है, रिजेक्शन फेस करता है, तो फिर से यहाँ पर डाउन साइड का सिनेरियो नज़र आ सकता है H D F C bank में। तो चलिए अब हम देख लेते हैं यहाँ पर आई सी आई बैंक को। अब हम यहाँ पर आई सी आई बैंक की बात करें तो देखिए फ्रेंड, आई सी आई बैंक ने किस तरह से मूवमेंट दिया। यहाँ पर सॉरी यहाँ ओपन हुआ गैप डाउन और यहाँ से क्या बना लिया, सपोर्ट बना लिया और यहाँ से मूवमेंट अपसाइड। यहाँ से देखिए कितना अच्छा ये मूव मिला। उसके बाद यहाँ पर कुछ देर रुका, फिर फॉल आया, सपोर्ट बनाया, डब्लू पैटर्न यहाँ पर बनाया और यहाँ से ब्रेकआउट और ये रिटेस्ट। अभी क्या है यहाँ पर जो लेवल है, लेवल क्या है हमारा 870.50 का लेवल। अगर कल इस लेवल को ब्रेक करता है, यानी कि आईसीआई बैंक इसी लेवल के आसपास है, तो ध्यान रखिएगा अगर इसके ऊपर निकलता है, क्लोजिंग दे देता है, तो हम अपसाइड का ट्रेड यहाँ पर प्लान कर सकते हैं। तो जो हमारे पास टारगेट होंगे, तो देखिए जो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर है, एक ये छोटा सा हर्डल यहाँ पर नजर आ रहा है 874 का लेवल। अगर ये ब्रेक हो जाता है यहाँ पर, तो नेक्स्ट यहाँ यहाँ से रिजेक्शन फेस क्या हुआ है, तो यहाँ तक का टारगेट हमें देखने को मिल सकता है 877 का लेवल। इस लेवल तक टारगेट हमें दिखा सकता है आईसीआई बैंक। अगर डाउन आता है, अगर यहाँ पर आपको रिजेक्शन कैंडल मिल जाए तो आप डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। इस लेवल तक लेवल होगा हमारा 866 का लेवल, इस लेवल तक टारगेट हमें देखने को मिल सकता है आईसीआई बैंक में। अगर ये ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 862 का लेवल भी दिखा सकता है, तो इन लेवल्स को ध्यान रखिएगा। चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पर एसबीआई बैंक को कि एसबीआई बैंक किस तरह से कल मूवमेंट कर सकता है। तो देखिए फ्रेंड, एसबीआई बैंक यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन है, जिस ट्रेंड लाइन पर ये क्या करता है, सपोर्ट लेता है। तो ये बार बार सपोर्ट ले रहा है, ये हमारे लिए रेजिस्टेंस है, जहाँ से ये रेजिस्टेंस फेस करता है और फॉल देखने को मिलता है। यहाँ पर ये अभी क्या है, फिफ्टी एम ए के नीचे है, फिफ्टी एम ए के नीचे क्लोजिंग मिल चुकी है, प्लस ये हमारा सपोर्ट है। अगर डाउन आता है, ये सपोर्ट ब्रेक होता है, तो डाउन साइड यहाँ पर इस लेवल तक टारगेट दिखा सकता है। लेवल होगा हमारा 586 का लेवल। अगर यहाँ से मूव देता है अप साइड तो ध्यान रखिएगा 593 का लेवल ये फर्स्ट टारगेट होगा। अगर मूवमेंट देता है अप साइड ये फर्स्ट टारगेट होगा। अगर ये ब्रेक होता है, क्लोजिंग मिलती है, तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 597 का लेवल भी देखने को मिल सकता है। प्लस यहाँ पर 50 एम ए को भी ध्यान रखिएगा। चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पर एक्सिस बैंक को। तो देखिए एक्सिस बैंक ने कितना अच्छा मूवमेंट अप साइड दिया है। यहाँ सपोर्ट बनाया, सपोर्ट बनाने के बाद अप गया, डाउन आया, यहाँ सपोर्ट बनाया और यहाँ से अप गया। तो ये हमारे लिए सपोर्ट का, तो ये हमारे लिए सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है। अगर डाउन आता है तो फिर से यहाँ पर ये जो सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन पर ये सपोर्ट ले सकता है और अपसाइड का मूव दे सकता है। फिलहाल यहाँ पर एक हमारे पास जो लेवल है वो है यहाँ पर 924 का लेवल, ये ब्रेक हो चुका है और क्लोजिंग यहाँ पर मिल चुकी है। तो अगर कल एक्सिस बैंक यहाँ ओपन हो जाए तो ध्यान रखिएगा 930 का लेवल, इस लेवल तक टारगेट हमें दिखा सकता है। अगर ये ब्रेक करता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर जो हमें देखने को मिल सकता है, तो ध्यान रखिएगा नेक्स्ट टारगेट फिर हम यहाँ पर 936 के आसपास का लेवल भी देख सकते हैं एक्सिस बैंक में। अगर डाउन आता है, अगर यहाँ पर आपको कोई रिजेक्शन कैंडल मिल जाए, डाउन आता है, तो यहाँ पर जो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, सबसे पहले तो ये ट्रेंड लाइन आपको देखनी है। अगर ये ब्रेक हो जाती है, रिटेस्ट कर देता है, डाउन आता है, तो फिर यहाँ पर 916 का लेवल भी देखने को मिल सकता है एक्सिस बैंक में। चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पर कोटक बैंक को। तो कोटक बैंक ने कितना बहुत अच्छा ये अपसाइड मूव किया, रिजेक्शन फेस किया। कैंडल देखिए कौन सी बनी हुई है, रिजेक्शन की कैंडल। ये कैंडल यहाँ से देखिए किस तरह से जो है रिजेक्शन फेस किया हुआ है अप साइड से। उसके बाद मार्केट यहाँ पर देखिए किस तरह से फॉल करते हुए आया, यानी कि जितना बड़ा मूव अप गया उतना ही बड़ा मूव हमें यहाँ पर डाउन साइड भी देखने को मिला। तो हमारे पास जो लेवल्स है तो ध्यान रखिएगा, एक सेकेंड। तो हमारे पास यहाँ पर जो लेवल है तो देखिए ये हमारे लिए ट्रेंड लाइन है, सपोर्ट की ट्रेंड लाइन। जब भी इस सपोर्ट पर आया है एक बड़ी बाइंग आई है, एक बड़ी बाइंग आई है, ध्यान रखिएगा यहाँ से देखिए बड़ी बाइंग और बड़ी बड़ी कैंडल्स बनी हुई हैं। तो अभी ये क्या है, इसी जो सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ है देखिए, ठीक है। और प्लस यहाँ पर 50 EMA भी है। अगर कल कोटक बैंक यहाँ पर इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग देता है, प्लस यहाँ पर 50 EMA के ऊपर क्लोजिंग देता है, तब आप अपसाइड का ट्रेड यहाँ पर प्लान कर सकते हैं, जो टारगेट होगा। तो देखिए यहाँ पर जो टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं, तो अब यहाँ पर ये भी हो सकता है कि इस लेवल तक पूरा का पूरा यहाँ पर इस लेवल तक भी टारगेट दिखा सकता है 1816 का लेवल, क्योंकि यहाँ पर ये अप गया था, सपोर्ट लिया, अप गया, यहाँ रिटेस्ट किया, तो ये इस लेवल तक टारगेट दिखा सकता है 1815 का लेवल। अगर ये ब्रेक हो जाता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर ये जो हाई बना हुआ है 826 के आसपास का लेवल भी प्राइस बनाते हुए जाएगा, तो यहाँ पर देखने को मिल सकता है। अगर डाउन आता है, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, देखिए अगर डाउन आता है, एक सेकेंड इसको रिमूव कर दूँ, थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा चार्ट। ध्यान रखिएगा फ्रेंड, अगर डाउन आता है, डाउन हम सेवनटीन हंड्रेड नाइन्टी नाइन के नीचे क्लोजिंग मिलेगी, प्लस ये हमारे लिए क्या है, सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है। अगर ये ब्रेक होती है, रिटेस्ट करता है, तब हम यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। जो लेवल होगा सेवनटीन हंड्रेड एट्टी सेवन तक टारगेट हमें दिखा सकता है। अगर मूवमेंट देता है अप साइड तो फिर से हम यहाँ पर अप साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं, तो इस लेवल तक टारगेट हम देख सकते हैं। तो फ्रेंड ये था मेरा एनालिसिस बैंक Nifty के कंपोनेंट्स के लिए। अगर आप स्टॉक में ट्रेड करना चाहते हैं तो आप इन स्टॉक्स को देख सकते हो। और सबसे ज़्यादा जो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है वो हम मुझे H D F C bank लग रहा है। कल उसको ज़रूर देखिएगा क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रेंज के अंदर फंसा हुआ, जिस तरफ को ये ब्रेक करेगा बहुत अच्छा टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं Nifty 50 को। सो फ्रेंड यहाँ पर हम बात करें Nifty 50 की, तो देखिए Nifty 50 काफ़ी अच्छा मूवमेंट दे रहा है अपसाइड और 18,000 के ऊपर निकल चुका है, क्लोजिंग भी हमें मिल चुकी है, तो बहुत अच्छा मूवमेंट यहाँ पर अपसाइड देखने को मिल रहा है। और फिलहाल यहाँ पर मार्केट ने किस तरह से मूवमेंट दिया है आज, तो यहाँ से देखिए यहाँ पर ये जो फर्स्ट कैंडल है, अगर फर्स्ट कैंडल को देखें तो यहाँ से डाउन साइड से रिजेक्शन फेस किया और काफ़ी अच्छा प्राइजेशन बनाते हुए इसने अपसाइड का मूव दिया और उसके बाद एक रेंज के अंदर मूव करता रहा, जैसे Bank Nifty रेंज के अंदर मूव करती रही। तो यहाँ पर इसने भी क्या कर लिया, एक रेंज बना ली है। अब ये जिस तरफ को ब्रेकआउट करेगा, अप साइड हो या फिर डाउन साइड, तो हमें अच्छा टारगेट देखने को मिल सकता है। तो हमारे लिए जो रेजिस्टेंस है यहाँ पर ध्यान रखेगा 18,180 का लेवल, और डाउन साइड से जो सपोर्ट है यहाँ पर हम सपोर्ट ड्रॉ कर लेते हैं, तो इसे हम यहाँ पर कंसीडर करेंगे 18,133 का लेवल। ये हमारे लिए क्या रहेगी, एक रेंज रहेगी, इसे ध्यान रखिएगा। जिस तरफ को ये ब्रेकआउट करेगा एक अच्छा टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। अगर 18,180 का लेवल ब्रेक होता है, ब्रेक होने के बाद क्लोजिंग मिलती है, तो हमारे पास जो नेक्स्ट टारगेट होगा, तो यहाँ पर हम टारगेट निकाल लेते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर जो टारगेट निकल कर आएंगे, तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर ये लेवल है 18,241 का लेवल, 18,241 का लेवल। क्योंकि यहाँ से देखिए रिजेक्शन फेस किया, डाउन आ रहा है, डाउन आया, रिजेक्शन फेस किया, फिर से डाउन आया, यानी कि डबल टॉप बनाया था। ये हमारे लिए स्ट्रॉन्ग सब सॉरी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है 18,240 का लेवल। अगर ये ब्रेक होता है तो नेक्स्ट यहाँ पर एक छोटा सा टारगेट 18,264 का लेवल यहाँ पर ये। तो फिलहाल ये हमारे लिए क्या बन गया, एक जोन बन चुका है। कौन सा जोन? रेजिस्टेंस का जोन, कि यहाँ से कहीं से भी रिजेक्शन फेस करके डाउन साइड का मूव दे सकता है। तो ये हमारे यहाँ पर अप साइड के टारगेट होंगे। तो यहाँ पर हम प्राइस लेवल लगा लेते हैं। तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर ये लेवल होगा। अगर ये ब्रेक होता है तो नेक्स्ट यहाँ पर इस लेवल तक भी टारगेट हमें दिखा सकता है Nifty 50। अगर ये ब्रेक हो जाते हैं तो एक बार हम यहाँ पर नज़र मार लेते हैं कि कौन सा टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। अगर ये दोनों लेवल को ब्रेक करता है तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड, जो हमारे पास नेक्स्ट जो टारगेट देखने को मिल सकता है वो होगा यहाँ पर 18,300 के आसपास का लेवल। 18,300 के आसपास का लेवल हमें दिखा सकता है Nifty 50। तो इन लेवल्स को ध्यान रखिएगा। अगर डाउन आता है, अगर यहाँ पर ये रेंज ब्रेक होती है, डाउन आता है, डाउन यहाँ पर 18,130 के नीचे क्लोजिंग मिलती है तो हम डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो जो फर्स्ट टारगेट होगा यहाँ पर, तो फर्स्ट टारगेट हम इससे कंसीडर करेंगे 18,100 का लेवल। ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा डाउन साइड के लिए यहाँ पर ये, क्योंकि यहाँ पर अब जाने के बाद रिजेक्शन फेस किया, डाउन आया है, तो ये सपोर्ट बन गया, सपोर्ट बना के मूव दिया है अप साइड, तो डाउन आता है तो फिर से ये सपोर्ट का लेवल होगा 18,100 का लेवल। अगर ये ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर जो देखने को मिल सकता है, फिर हमारे पास यहाँ पर 18,000, यहाँ पर ये शूटिंग स्टार, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा 18,050 के आसपास का लेवल, 18,050 के आसपास का लेवल होगा यहाँ पर, इस लेवल तक टारगेट में दिखा सकता है। लेकिन तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा जो हमारा लेवल है उसके बीच में मूविंग एवरेज भी है, तो अगर डाउन आता है तो मूविंग एवरेज पर सपोर्ट ले सकता है। अगर प्राइजेशन बनाते हुए मूव करता है तो हमारे पास इस लेवल तक टारगेट देखने को मिल सकता है डाउन साइड में, और ये हमारे पास अप साइड के टारगेट हो गए। अगर ये ब्रेक होगा तो नेक्स्ट टारगेट 18,300 के आसपास का भी लेवल दिखा सकता है। सो फ्रेंड, ये था मेरा एनालिसिस Nifty 50 के लिए। अब देखते हैं मार्केट कहाँ पर ओपन होता है, गैप अप या गैप डाउन। तो जैसे कि मैं आपको बार बार कहती हूँ, अगर मार्केट गैप अप या गैप डाउन ओपन हो तो आपको वेट करना है, वेट करना है प्राइस एक्शन, लेवल और कैंडल्स का। अगर आपको कैंडल्स नहीं पता है तो प्लेलिस्ट में पूरी की पूरी सीरीज़ है कैंडल स्टिक्स पर, तो आप जो है उन्हें देख सकते हैं। तो फ्रेंड वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और जो भी आपके सवाल है उन्हें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friends good bye and thanks for watching.